आप सबका स्वागत है आज हमारे इस नए वीडियो के एपिसोड में। अभी जो है BAMS में एडमिशन चल रहे हैं और जल्द ही first year का बैच जो है शुरू हो जाएगा। तो जितने भी बच्चों ने नया एडमिशन लिया है तो ऐसे बहुत से बच्चों का सवाल था कि first year में कौन-कौन से किताबों से स्टडी की जाए जिससे कि उनको पढ़ने में आसानी रहे और सब्जेक्ट की तैयारी अच्छे से हो जाए। तो आपको अंदाज़ा लग गया होगा कि आज का जो है वीडियो है किस विषय पे आधारित है। BAMS first year में कौन-कौन से विषय पढ़ाए जाते हैं और उन विषयों को पढ़ने के लिए आपको किन-किन किताबों की मदद लेनी पड़ेगी। तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले कि first year में कौन-कौन से सब्जेक्ट हैं। इसके पहले भी हम एक वीडियो बना चुके हैं कि BAMS first year में कौन-कौन से सब्जेक्ट हैं और कितना इनका ड्यूरेशन है। आप डिटेल में देखने के लिए ऊपर आई बटन पर क्लिक करके आप देख सकते हैं। तो BAMS first year जो है, अभी जो BAMS का टोटल कोर्स है साढ़े पाँच साल का है, साढ़े चार साल का क्लासरूम स्टडी है और एक साल का इंटर्नशिप है। और जो क्लासरूम है उसमें आपके चार प्रोफेशनल हैं, जबकि पहले जो है तीन प्रोफेशनल ही होते थे। तो first professional, second, third and fourth professional. तो जो शुरू के जो तीन है, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, तीनों एक एक साल के हैं और जो आखिरी है वो डेढ़ साल का है, यानी कि अठारह महीने का है। तो टोटल जो है आपके साढ़े चार साल का जो क्लासरूम का BAMS का कोर्स है और एक साल का इंटर्नशिप का है। तो जो first year है यही आपका बेसिक है। इसमें जितने भी बेसिक साइंसेज हैं वो सब आपको first year में ही पढ़ाए जाते हैं। तो first year का जो syllabus है बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप first year में किसी वजह से ठीक से तैयारी नहीं कर पाते हैं तो आपको पूरे टाइम जो है स्ट्रगल करना पड़ेगा, क्योंकि इसमें जो एनाटमी है, फिजियोलॉजी है, या Padarth vigyan है, या ayurveda का Itihas है, या अष्टांग हृदय है, ये कहीं ना कहीं जो है जितने भी हम इसके आगे के जो भी प्रोफेशनल में चीज़ें पढ़ाई जाती हैं उन सब का बेस जो है first year है। तो काफ़ी जो है महत्वपूर्ण है first year का syllabus और इनके जो भी विषय पढ़ाए जाते हैं first year में उन सबको तैयार करना। तो सबसे पहले हम आपको बता देते हैं कौन-कौन से विषय हैं। तो first year में जो है सबसे इम्पोर्टेंट है रचना शारीर या एनाटमी, जो दूसरा है क्रिया शारीर यानी कि फिजियोलॉजी, जो तीसरा है Padarth vigyan है, फिर ayurveda का Itihas है, अष्टांग हृदय है और Sanskrit है। तो इतने सारे विषय को आपको first year में पढ़ना पड़ता है। तो सबसे पहले हम लोग एक एक विषय को लेते हैं और आपको बताते हैं कि किस विषय के लिए कौन सी किताब आपके लिए ज़्यादा सही रहेगी और उनको पढ़ने से आपको उस विषय की समझ और नॉलेज दोनों अच्छी हो जाएगी। तो सबसे पहले शुरू करते हैं रचना शारीर से यानी कि एनाटमी से। तो इसके लिए आपके पास बहुत सारे आपके पास ऑप्शंस उपलब्ध हैं, फिर भी हम यहाँ पे कुछ ऐसे आथर्स के नाम बताएंगे जिनकी किताबें पढ़ने में काफ़ी अच्छी हैं। हो सकता है इनसे भी अच्छी अच्छी किताबें हों, लेकिन जो हमारे यहाँ विशेष रूप से जो उत्तर प्रदेश बिहार राज्यों में जो किताबें पढ़ाई जाती हैं हम उनकी ही चर्चा करेंगे, क्योंकि किताबें बहुत अच्छी हैं और आप अगर इनको ठीक से पढ़ते हैं तो उस विषय की काफ़ी अच्छी समझ और नॉलेज आपको मिल जाएगी। तो रचना में सबसे पहले स्थान पर जो पुस्तक आती है वो है आचार्य वैद्य ताराचंद शर्मा की। तो ये पुस्तक काफ़ी पुरानी है, लेकिन अभी इसका जो है रिवाइज्ड एडिशन आ चुका है और जो आथर हैं जिन्होंने इसको रिवीजन किया है, अमरीश चांदना और अनूप जैन, दो लोगों ने मिलकर इसको रिवाइज किया है और यह पुस्तक जो है काफ़ी अच्छी है और बहुत समय से ये चली आ रही है। इसमें आपको डिटेल में ayurveda का पक्ष, साथ में आपको आधुनिक पक्ष भी इसमें आपको मिल जाएगा। रचना शारीर में जो दूसरी पुस्तक है वो है डॉक्टर महेंद्र सिंह की। इनकी पुस्तक भी काफ़ी अच्छी है और इसमें भी आपको रचना शारीर का पूरा बेसिक का नॉलेज आपको मिल जाएगा। जो तीसरी पुस्तक है वो है कंप्रहेंसिव रचना शारीर, जो डॉक्टर संजीव सक्सेना द्वारा लिखी गई है और यह पुस्तक भी मॉडर्न और ayurveda दोनों विषयों को अच्छे से कवर करती है और काफ़ी अच्छा है। जब आप इस पुस्तक को देखेंगे तो लगभग इसमें सारे विषयों को और पूरे सिलेबस को समाहित किया गया है। ayurveda के बाद अब मॉडर्न में एनाटॉमी कौन-कौन सी बुक्स अच्छी है, तो इसमें जो सबसे अच्छी और सबसे ज़्यादा पॉपुलर जो बुक है वो है बी डी चौरसिया। इसके बारे में सब लोग जानते हैं, चाहे ayurveda के कॉलेज हो या मॉडर्न के कॉलेज हो, सभी जगह जो फर्स्ट चॉइस है वो हमेशा से बी डी चौरसिया ही रही है। हालांकि इसके एडिशंस जो है हमेशा रिवाइज होते रहे हैं और इस समय ये चार वॉल्यूम्स में उपलब्ध है। तो ये काफ़ी अच्छी बुक है एनाटॉमी के लिहाज से। थोड़ा सा इससे अगर आप और ज़्यादा जानना चाहते हो तो इसके लिए आपके पास ग्रेज एनाटॉमी है। ग्रेज एनाटॉमी के बहुत सारे वर्जन्स आते हैं, लेकिन आपके लिए जो है वो है ग्रेज एनाटॉमी फॉर स्टूडेंट्स। इसमें ग्रेज एनाटॉमी आती है, ग्रेज एनाटॉमी फॉर टीचर्स आती है, लेकिन आपके लिए ज़्यादा सही रहेगी Gray's anatomy for students. Anatomy में पढ़ने के साथ साथ एटलस का भी बहुत ज़्यादा योगदान रहता है। तो एनाटॉमी के एटलस के लिए जो सबसे अच्छी आती है नेटर्स के एटलस आती है, आप इसको ले सकते हैं और ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा उपयोगी होगी। नेटर्स की जो बुक है उसका नाम है एटलस ऑफ ह्यूमन एनाटॉमी। ये आसानी से आपको ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों जगहों पे मिल जाएगी। रचना शारीर के बाद आता है क्रिया शारीर। तो क्रिया शारीर में कौन-कौन सी पुस्तकें आपके लिए उपयोगी होंगी, तो इसमें भी कुछ पुस्तकों का हम नाम बताएंगे। उसमें एक पुस्तक है आयुर्वेदीय क्रिया शारीर विज्ञान, जिसके लेखक हैं डॉक्टर के के मिश्रा। इसके बाद जो दूसरी पुस्तक है उसका नाम है Sharir kriya विज्ञान, जो प्रोफेसर जयराम यादव द्वारा लिखी गई है। ये दोनों पुस्तकें जो हैं काफ़ी अच्छी हैं क्रिया शारीर के क्षेत्र में। आप इनको जब भी अध्ययन करेंगे तो आपको संपूर्ण विषय का नॉलेज मिल जाएगा। ayurveda के अलावा जो मॉडर्न की पुस्तकें हैं उसमें जो सबसे अच्छा नाम आता है वो है चौधरी की। चौधरी का जो है मेडिकल फिजियोलॉजी आती है वो काफ़ी अच्छी है और बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में लिखी गई है। जो दूसरी पुस्तक है एसेंशियल ऑफ मेडिकल फिजियोलॉजी, जिसके आथर शंभुलिंगम है, यह पुस्तक भी काफ़ी अच्छी है और इस पुस्तक से आपको परीक्षा में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी, क्योंकि जो इसमें विषयों का और चैप्टर्स का डिस्क्रिप्शन दिया गया है बहुत शॉर्ट में और टू द पॉइंट दिया गया है।
तो इससे आप विषय को तो याद कर ही सकेंगे, साथ में आप इसको एग्जाम में भी अच्छे से लिख सकेंगे। जो तीसरी बुक है वो है text book of medical physiology, जिसके आथर गाइटन एंड हाल है। यह पुस्तक काफ़ी एडवांस है, अगर आपको ज़्यादा जानना हो फिजियोलॉजी में तो आप इस पुस्तक को पढ़ सकते हैं, अन्यथा आपको चौधरी की फिजियोलॉजी और शंभुलिंगम की फिजियोलॉजी से ही आपका काम चल जाएगा। क्रिया शरीर के बाद जो अगला महत्वपूर्ण विषय है वो है Padarth vigyan, क्योंकि Padarth vigyan में वो सारे बेसिक चीज़ें समाहित की गई हैं जो आपको आगे हमेशा पढ़ने को मिलेंगी, तो इसलिए Padarth vigyan का नॉलेज होना बहुत ज़्यादा आवश्यक है। तो जो इसमें सबसे महत्वपूर्ण पुस्तक है Padarth vigyan की वो है डॉक्टर वी के द्विवेदी द्वारा लिखी गई पुस्तक। उसमें जो भी Padarth vigyan के जो भी गूढ़ विषय हैं उनको बहुत अच्छे से उनका उन, उनकी व्याख्या की गई है। तो ऐसे में आपको उस पुस्तक को ज़रूर पढ़ना चाहिए, प्रोफेसर वी के द्विवेदी सर की पुस्तक को। इसके अलावा प्रोफेसर रविदत्त त्रिपाठी सर की भी Padarth vigyan आती है, वो भी काफ़ी अच्छी है। इसके अलावा जो तीसरी महत्वपूर्ण पुस्तक है Padarth vigyan की वो है हीरालाल आर शिवहरे की, इनकी भी पुस्तक काफ़ी अच्छा है। साथ में इस पुस्तक में आपको बहुत सारे क्वेश्चंस बैंक भी मिलेंगे, जिसमें थोड़े बहुत ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस भी हैं, शॉर्ट क्वेश्चंस हैं, लॉन्ग क्वेश्चन हैं और साथ में एमसीक्यू टाइप के भी क्वेश्चन हैं। तो शिवहरे की भी पुस्तक काफ़ी अच्छी है Padarth vigyan में। Padarth vigyan के बाद जो अगला विषय है वो है अष्टांग हृदय। अष्टांग हृदय जो है बृहत्त्रयी का एक पार्ट है और चिकित्सा का एक महत्वपूर्ण ग्रंथ माना जाता है। तो इसलिए अगर आपको चिकित्सा के क्षेत्र में सफल होना है तो आपको अष्टांग हृदय की गहन समझ होनी ही चाहिए। तो इससे अष्टांग हृदय के लिए तो बहुत सारी पुस्तकें आती हैं, बहुत सारे आथर्स हैं, बहुत सारे कमेंटेटर हैं, लेकिन इसमें भी दो तीन ऐसी पुस्तकें हैं जो आपके लिए ज़्यादा अच्छी साबित हो सकती हैं। इसमें जो सबसे कंसाइज में लिखी गई है वो है अत्रि देवगुप्त की। अत्रि देवगुप्त की जो है अष्टांग हृदय की टीका है वो काफ़ी संक्षेप में है और बहुत ही सिंपल भाषा में लिखी गई है। अत्रि देवगुप्त के अलावा प्रोफेसर रविदत्त त्रिपाठी की भी अष्टांग हृदय आती है, ये भी हिंदी में है और बहुत अच्छी है। जो तीसरी है वो है ब्रह्मानंद त्रिपाठी की, जो अष्टांग हृदय प्रोफेसर ब्रह्मानंद त्रिपाठी द्वारा भी लिखी गई है, वो भी सरल भाषा में और हिंदी में लिखी गई है। तो ये सारे जो है आपके लिए काफ़ी ज़्यादा उपयोगी सिद्ध हो सकते हैं। इसके बाद जो अगला विषय है वो है ayurveda का इतिहास। तो ayurveda के इतिहास में सिर्फ दो ही पुस्तकें मैं बताऊंगा जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण हैं। जो पहली पुस्तक आती है ayurveda का इतिहास एवं परिचय, जिसके लेखक डॉक्टर रविदत्त त्रिपाठी और डॉक्टर विद्याधर शुक्ल हैं। ये पुस्तक जो है संक्षेप में ayurveda के इतिहास को इसमें लिखा गया है और काफ़ी महत्वपूर्ण पुस्तक है। लेकिन अगर आप इतिहास को बहुत डिटेल में जानना चाहते हैं और विस्तार से जानना चाहते हैं तो जो दूसरी पुस्तक है वो है ayurveda का वैज्ञानिक इतिहास, जिसके लेखक आचार्य प्रियव्रत शर्मा हैं। और यह पुस्तक थोड़ी सी इलेबोरेटेड है, बड़ी है, लेकिन इसमें हर तथ्यों का विस्तार से वर्णन किया गया है। तो आज के इस वीडियो में हमने आपको जो भी प्रथम व्यवसायिक यानी कि first year BAMS के जो महत्वपूर्ण विषय थे और उस विषय से संबंधित जो महत्वपूर्ण पुस्तकें थी उनके बारे में हमने आपको डिटेल में बताया है। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो इसे अधिक से अधिक लाइक कीजिए और शेयर कीजिए।